सब्सक्राइब कीजिए टेलीग्राम टाइम्स को ट्रेंडिंग वीडियो सबसे पहले देखने के लिए भारत और इंग्लेंड के बीच दूसरा टेस्ट मुकाबला लॉट्स के मैदान पर खेला जा रहा है और आज खेल के तीसरे दिन इंग्लेंड के फैंस की एक घटिया हरकत देखने को मिली वैसे तो इंग्लेंड के फैंस काफी ज़्यादा सब में माने जाते हैं लेकिन आज उनकी ये हरकत देखने के बाद आप लोगों की राय जरूर बदल जाएगी दरसल ये पूरा वाकिया तब हुआ जब केल राहुल बांडरी पर फिल्डिंग कर रहे थे और तब ही इंग्लेंड के दरसक वाइन कॉक्स केल राहुल की तरफ फैकने लगते हैं और एक या दो नहीं बलकि दरजन वाइन कॉक्स केल राहुल की तरफ फैकी जाती है और इंग्लेंड के फैंस की ये घटिया हरकत इस बार कैमरे में भी कैद हो जाती है वहीं इंग्लेंड के दर्सकों की एक घटिया हरकत देखने के बाद भारती टीम के कप्तान विराट कोहली भी काफी गुस्से मेनेजर आते हैं विराट कोहली केल राहूल को इशारा कर वाइन कॉक्स वापस दर्सकों की और फैकने के लिए भी कहते हैं वहीं आपको ये भी बताते चलें कि केल राहूल इस सीरीज में काफी अच्छी ले मनेजर आ रहे हैं पहले टेश्ट मैच में उन्होंने काफी अच्छा पर दर्सन किया तो वहीं दूसरे टेश्ट मुकाबले में उन्होंने शतक भी जड़ दिया और सायद इंग्लेंड के फैंस इसी बात से नाराज हों और इसी लिए उन्होंने आज केल राहूल को टार्गेट करने का फैसला किया था लेकिन जो कुछ भी हो इस बार इंग्लेंड के फैंस की एक घटिया हरकत कैमरे में कैद हो गई है और सोसल मीडिया पर लोग लगातार इंग्लेंड के फैंस की खिचाए भी कर रहे है तो वहीं आप लोगों क्या लगता है कि ऐसी घटिया हरकत करने वाले फैंस पर कारिवाई होनी चाहिए या नहीं आप लोग अपनी राहे में दे सकते हैं कमेंट बॉक्स के जरिए